नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं पायल पवार और आप देख रहे हैं Vocal News शहडोल। प्रोत्साहन राशि बंद करने से गुस्साई आशा और उषा कार्यकर्ता ने किया विरोध प्रदर्शन। Umaria में उषा व आशा कार्यकर्ताओं ने शुक्रवार को कलेक्ट्रेट में जमकर विरोध प्रदर्शन किया। प्रदेश और जिले भर में ये आशा और उषा कार्यकर्ताएं गर्भवती महिलाओं की पहचान कर उसे टीकाकरण, जांच और प्रसव के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र तक ले जाती हैं, फिर बच्चों को टीकाकरण करवाने में भी मदद करती हैं और आंगनबाड़ियों में भी इन आशा कार्यकर्ताओं का बहुत बड़ा योगदान रहता है। सिर्फ यही नहीं, प्रशासन द्वारा कई स्वास्थ्य संबंधित योजनाएं और कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं और इनके प्रति आमजन में जागरूकता फैलाने में इन उषा व आशा कार्यकर्ताओं की अहम भूमिका रहती है और इसके लिए इन्हें सरकार से हर महीने के तय वेतन जरूर मिलता है। किंतु जब से कोरोना काल शुरू हुआ है तब से ये कार्यकर्ता अपनी जान जोखिम में डालकर ग्रामीणों और जिला वासियों की स्वास्थ्य सहायता करने में अपना पूरा सहयोग देती हैं, जिसके लिए इन्हें कोरोना काल के दौरान सरकार की तरफ से एक हजार रुपए की प्रोत्साहन राशि भी हर महीने आवंटित की जा रही थी, किंतु अब नवंबर से इसे बंद करने की सूचना मिल रही है, जिससे गुस्साए इन आशा और उषा कार्यकर्ताओं ने Umaria कलेक्ट्रेट में विरोध प्रदर्शन जारी किया और प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को संबोधित करते हुए जिला कलेक्टर संजीव श्रीवास्तव को ज्ञापन सौंपा है। इन कार्यकर्ताओं का कहना है कि सरकार द्वारा उन्हें प्रोत्साहन राशि अक्टूबर तक तो मिल रही थी, किंतु नवंबर के महीने से ये मिलना बंद हो गई है और अब कोरोना के नए वेरिएंट व तीसरी लहर के चलते खतरा फिर बढ़ गया है। इसके बावजूद ये कार्यकर्ता अपनी जान खतरे में डालकर इस अभियान में जुटेंगी। पहले इन्हें सरकार द्वारा फ्रंट लाइन वर्कर के रूप में घोषित किया गया था और अब सरकार इनकी प्रोत्साहन राशि रोक दे रही है। ऐसे में भला ये कैसे अपनी पूरी क्षमता और मानसिक संतुष्टि के साथ काम करने के लिए तैयार होंगी। सरकार द्वारा प्रदान की गई प्रोत्साहन राशि से इन्हें कोरोना काल में काफी आर्थिक मदद होती थी। हालांकि ज्ञापन सौंपे जाने के दौरान कलेक्टर संजीव श्रीवास्तव ने सरकार व शीर्ष स्तर से उचित आश्वासन पर कार्रवाई की बात कही है। अब देखना ये होगा कि सरकार इन आशा और उषा कार्यकर्ताओं की मदद के लिए आगे आती हैं या फिर कहीं इनका विरोध प्रदर्शन किसी धरने या हड़ताल में ना बदल जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।